नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। काफ़ी फ़ोन कॉल्स बच्चों के और काफ़ी पेरेंट्स के भी कॉल्स हमारे पास आ रहे हैं कि सर इस बार क्या होने वाला है, क्या इस बार भी जून वाले MATHS के पेपर में अगेन वो इंटरनेशनल ओलंपियाड आएगा नहीं आएगा, या बेसिकली इस बार एलिमेंट्री बच्चों से पूछी जाएगी। तो एक बहुत बड़ा सवाल है जो काफ़ी फ़ोन कॉल्स के थ्रू और पेरेंट्स के थ्रू हमारे पास आ रहा था, तो मुझे लगा इस पर एक वीडियो बना लेना चाहिए। अच्छा देखिए, पेरेंट्स का ऐसा कहना है, जिनके बच्चे ऑलरेडी RIMC में हैं, उनका ये मानना है कि सर जो टीचर ऐसे क्वेश्चन पेपर बनाया करते थे वो RIMC से अब हट चुके हैं और साथ ही साथ जो पहले प्रिंसिपल थे वो भी चेंज हो चुके हैं, तो इस बार प्रोबेबिलिटी कम है। मैं प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ, मैंने अपने बच्चों को प्रोबेबिलिटी पढ़ाई भी है, तो चांसेस कम है इस बार कि बच्चों से ओलंपियाड वाली MATHS पूछी जाए, ऐसा उन पेरेंट्स का कहना है। उन पेरेंट्स का फीडबैक मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन देखिए, मेरा हमेशा से यही मानना रहा है कि you have to always prepare for the worst case, ठीक है। अब ठीक है, एलिमेंट्री तो इम्पोर्टेंट है ही है, मैं मैं तो एलिमेंट्री Mathematics को इंटीग्रल पार्ट मानता हूँ RIMC एग्ज़ाम का, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ आपको ओलंपियाड बेस्ड MATHS भी देखनी पड़ेगी, ओके, क्योंकि आप चलिए अगर बाय द वे इस बार सिर्फ एलिमेंट्री Mathematics आती है तब तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तब तो मेजॉरिटी ऑफ बच्चे अच्छा परफॉर्म करेंगे। लेकिन अगर पूरा का पूरा ओलंपियाड आ जाए फिर क्या करोगे आप लोग, ठीक है। तो आज इसी मुद्दे पे बात करेंगे। सबसे पहली बात तो हम लोग ये देखेंगे कि आप लोगों को क्या इस बार एलिमेंट्री वाला पेपर एक्सपेक्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दूसरी हम बात ये करेंगे कि अगर ओलंपियाड बेस्ड पेपर आज आ जाए इस बार भी, तो based on this year's result या जो अभी एग्ज़ाम हुआ था उसके रिजल्ट के बेसिस पर जो बच्चों से हमने बात करी है, अभी इंटरव्यू सेशंस जो बच्चों के लिए हैं, वहाँ से क्या एनालिसिस निकल के आया है या वहाँ से क्या कंक्लूजन निकल के आया है वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा, ओके। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि RIMC में पिछले दो सेशंस पिछले दो सेशन से ओलंपियाड बेस्ड MATHS पूछी जा रही है, ठीक है। इसके रीज़न बताए जा रहे थे, कोई साई सर करके RIMC में थे, ठीक है, उनका थोड़ा सा रुझान था ओलंपियाड बेस्ड पर, और उन्होंने जो तब के प्रिंसिपल थे कादियान सर, उनसे मेरे ख्याल से सारी चीज़ें डिस्कस करी होगी, तो उन्होंने अलाउ किया और वहाँ से ओलंपियाड का आना शुरू हुआ, ठीक है। ये अगेन मैं बता रहा हूँ कि ये ये पेरेंट्स के फीडबैक के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये ये तथ्य, ये फैक्ट्स कितने सच हैं उसके बारे में हमें नहीं मालूम, लेकिन हाँ जो बेसिकली बात निकल कर आई है उसका क्या निचोड़ हो सकता है, उससे हम क्या सीख सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस कीजिएगा।
तो पिछले दो सेशंस में हमें यही इसी तरीके के क्वेश्चंस देखने देखने को मिले। अब क्या है कि जो वो सर जो थे RIMC में, वो बेसिकली अब वहाँ से हट चुके हैं और प्रिंसिपल भी चेंज हो चुके हैं, नए प्रिंसिपल आ चुके हैं RIMC में। तो इस बार ऐसा बच्चों का, देखिए जो RIMC के स्टूडेंट्स हैं ना और जो उनके पेरेंट्स हैं, ठीक है, इनका भी, उनका भी यही असेसमेंट है, उनका भी यही सोचना है, उनका भी क्या असेसमेंट है, उनका भी यही सोचना है कि इस बार एलिमेंट्री बेस्ड Mathematics आएगी, ठीक है। अब देखिए बेस्ड ऑन पेरेंट्स या based on students of RIMC, उनका ये मानना है कि सर इस बार एलिमेंट्री Mathematics आएगी, ठीक है। मेरा क्या असेसमेंट है या डीओई का क्या असेसमेंट है, मैं तो हमेशा कहता हूं कि अब मुझे ऐसा लगता है कि RIMC, क्योंकि RIMC का अगेन लेवल बहुत अच्छा है और कहीं ना कहीं हर स्टेट से जब एक बच्चे को लिया जा रहा है या सीट्स इतनी लिमिटेड है तो हाँ एक लेवल होना चाहिए। तो मेरे तो ये मानना है कि अब मैं MATHS को ओलंपियाड, ओलंपियाड कम एलिमेंट्री मानूंगा, ठीक है, इस तरीके की मैं MATHS मानूंगा। और सबसे पहले इस एलिमेंट्री वाले पार्ट पे मास्टरी करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जब तक बच्चा इसमें मास्टरी, फॉर एग्जांपल अगर जो बच्चे नए हैं अभी अभी प्रिपरेशन करना चाहते हैं RIMC की, तो उनसे तो मैं भी कहूँगा कि आप ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस को तो देखिएगा भी मत। अभी इनिशियली आप अपने एलिमेंट्री Mathematics को पहले स्ट्रॉन्ग कीजिए, ठीक है, और जब आपकी एलिमेंट्री बहुत अच्छा ही स्ट्रॉन्ग हो जाए then you go for olympiad also. फिर आप ओलंपियाड के क्वेश्चंस भी धीरे धीरे समझ जाओगे। लेकिन हाँ, प्री रिक्विजिट यही है कि आपको एलिमेंट्री Mathematics बहुत अच्छे से आनी चाहिए, ओके। तो हमारा असेसमेंट तो यही है कि we always prepare for the worst case scenario. मैं तो यही मान के चलूंगा कि इस बार भी पूरा पेपर ओलंपियाड बेस्ड आने वाला है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैंने अपने बच्चों को एलिमेंट्री की तैयारी नहीं करवाई है। एलिमेंट्री की तैयारी करवाना भी उतना ही जरूर, मैंने कहा ना कि प्री रिक्विजिट क्या है कि एलिमेंट्री आनी चाहिए। तो जिन बच्चों को मैं ओलंपियाड पढ़ा रहा हूँ उनका एलिमेंट्री बहुत स्ट्रांग है, मैं आपको बताना चाहता हूँ उनका एलिमेंट्री बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इसलिए मैं उनको ओलंपियाड करवा रहा हूँ। अच्छा, दूसरी चीज़ ये भी है कि जो हमने पिछले दो सेशंस में सीखा कि जिन बच्चों की एलिमेंट्री अच्छी थी लेकिन जैसे ही ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए तो कहीं ना कहीं उनका MATHS का पेपर क्वालिफाई नहीं हुआ। तो इस बार का क्या असेसमेंट था, देखिए इस बार दो जो स्टूडेंट्स हमारे, एक तो आयुष्मान, ठीक है, और एक मोहम्मद फरीन, और उसके अलावा एक और बच्चे का मैंने इंटरव्यू लिया नखाटे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गाइडेंस उसने भी हमसे लिए, श्रीराज नखाटे, ठीक है, ये महाराष्ट्र से है, ये आसाम से है और ये राजस्थान से है। इनका क्या असेसमेंट था वो मैं आपको बता दूं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस बार के पेपर के लिए। अगर इस बार ओलंपियाड बेस्ड MATHS आती है तो इन लोगों ने कैसे क्वालिफाई किया, क्योंकि पिछले बार का जो MATHS का पेपर था उसका भी लेवल काफ़ी अच्छा था। तो इनका ये था कि ठीक है सर, हमें ओलंपियाड हमने करी तो थी, हमें आती तो थी हल्की फुल्की लेवल पे, ये नहीं कहूँगा बहुत एडवांस लेवल पे, लेकिन इन तीनों की सबसे पहले प्लस पॉइंट क्या था कि इनकी एलिमेंट्री Mathematics बहुत स्ट्रांग थी।
ठीक है, एलिमेंट्री। दूसरी चीज़ क्या है कि दूसरी चीज़ इन्होंने ये कहा कि सर हम एक माइंडसेट ये बनाकर चले थे कि हम लोग एक भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ेंगे, will not leave any of the question. It means that आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। और जब आपको MATHS का पेपर मिलता है RIMC का, पहला पॉइंट उसमें ये लिखा रहता है you have to attempt all the questions. वही सबसे बड़ी हिंट है कि अगर आपको MATHS का पेपर क्वालिफाई करना है you have to attempt all the questions. अब सर अटेम्प्ट कैसे करें सर, हमें तो कुछ आता ही नहीं है, ओलंपियाड के क्वेश्चंस हैं, सब कुछ है। तो भैया गिवन लिखो, कुछ अप्रोच लगाओ, इतनी अब अपने एलिमेंट्री की प्रैक्टिस करिए। होता क्या है ना बेसिकली जब बच्चा पैनिक करता है ना तो वो ब्लैकआउट वाली सिचुएशन, कुछ बच्चों ने कहा कि सर एकदम ब्लैकआउट हो गया, ठीक है, कुछ सर समझ में नहीं आया क्या करें सर, आधा घंटा तो हमने, आपने बेसिकली क्या करना है, क्या करना था, आपने पहले गिवन लिखना था, ठीक है, जो जो क्वेश्चन में डेटा दिया है उसको समझना था, अच्छे से इंटरप्रेट करना था। MATHS के पेपर में तो खास बात यह है कि जो बच-, जिन बच्चों की थोड़ी सी इंग्लिश वीक है तो हिंदी में भी क्वेश्चन लिखा हुआ रहता है, तो आपने अच्छे से उसको इंटरप्रेट करके गिवन लिखकर थोड़ी सी अपनी अप्रोच लगाकर, ओके, और फिर साथ में थोड़ा सा फॉर्मुलेस का तड़का लगा के आपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना था। अटेम्प्ट यही करा इन सभी लोगों ने। मैं आपको फिर से कहना चाहता हूँ, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी लिख कर आ जाओ। अब ये मत सोचना, बच्चे इसको गलत तरीके से भी ले सकते हैं कि हम कुछ भी लिख लेंगे तो हम MATHS के पेपर में पास हो जाएंगे। कुछ भी नहीं लिखना, ठीक है। क्वेश्चन में क्या गिवन है वो लिखना है, क्या अप्रोच आपने इतना सीखा है, आपको क्या अप्रोच लग रही है उसके अकॉर्डिंगली थोड़ा सा उसको ट्राई करना, और साथ में कुछ फॉर्मुलेज जो उससे रिलेटेड है वो लिख लेना, ठीक है। अगर ऐसा करोगे तो मुझे लगता है कि आपका RIMC का पेपर ज़रूर क्वालिफाई होगा, अगर वो टोटली ओलंपियाड बेस्ड आया तो, ठीक है। हमने करना क्या है, हमने जो ये, ये जो टफ सिचुएशन हम लोग देख रहे हैं ना, RIMC का पेपर टफ आ रहा है, उसको एज एन अपॉर्चुनिटी हमें देखना है और कहीं ना कहीं हमें उस सारे पेपर को, सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। क्योंकि मेजॉरिटी जो मेरे स्टूडेंट्स थे, कुछ जो बहुत अच्छे थे एकेडमिक्स में, उन्होंने क्या किया, वो MATHS का पेपर देखकर एकदम पैनिक वाली सिचुएशन हो गई, तो बेचारे अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए, दो क्वेश्चंस कर रहे हैं, तीन क्वेश्चंस कर रहे हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जो बच्चे नए न्यूली ज्वाइन हुए थे हमारी अकेडमी में, जिनका अभी एलिमेंट्री पे ही काम चल रहा था, उन्होंने अच्छे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे तो उनके अच्छे नंबर हैं। आप इस बात को समझिए, मैं फिर से इस बात को रिपीट करूंगा, जो बच्चे एकेडमिक्स में बहुत अच्छे थे क्योंकि वो अटेम्प्ट नहीं कर पाए पैनिक वाली सिचुएशन की वजह से, करते तो शायद क्वालिफाई कर जाते, नहीं कर पाए तो उनके कम नंबर है, थर्टीज़ में है, फोर्टीज़ में है। और वो बच्चे जिनकी एलिमेंट्री Mathematics बहुत ज़्यादा वीक थी, अभी न्यूली जिन्होंने ज्वाइन किया था, जो तैयारी कर रहे थे, उन्होंने अटेम्प्ट किया जैसे तैसे, तो उनके नंबर ज़्यादा अच्छे हैं, फिफ्टीज़ में है, सिक्सटीज़ में है, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं ना कि कहीं ना कहीं काफ़ी लीनियंट मार्किंग करी जा रही है, क्योंकि पेपर इस तरीके से तरीके का आया है और इस बार तो RIMC ने अच्छा खासा रिजल्ट दिया है, अच्छे खासे बच्चे निकले भी हैं।
आप समझ रहे हो ना? तो बेसिकली मेरा ये मानना है, मेरा तो ये असेसमेंट है कि अगर ओलंपियाड बेस्ड बहुत टफ पेपर आ जाए तो उस टफ पेपर में आपने गिवन समझते हुए क्या आपकी अप्रोच है और उसमें कुछ फॉर्मूलेज का तड़का लगा लीजिएगा, चांसेस हैं कि आपको ठीक ठाक नंबर मिल जाए। क्योंकि बेसिकली ओलंपियाड तो किसी को आती नहीं है ना, अगर ऐसा कुछ अजीब अजीबो गरीब क्वेश्चन आ जाए तो। अगर किसी ने गिवन अप्रोच लगाकर फॉर्मूलेज भी लिखे हैं ना, तो RIMC ने उसको मार्क्स दिए हैं, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ठीक है। ओके, तो बेसिकली मैं सभी पेरेंट्स से या सभी स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि सोचना व्यर्थ है कि इस बार एलिमेंट्री Mathematics आएगी या ओलंपियाड आएगा, ये सोचना व्यर्थ है। आप सिर्फ ये सोचिए कि पेपर टफ ही आने वाला है, एलिमेंट्री को अच्छे से रिवाइज कर लीजिए और प्रीवियस ईयर्स के जो दो पेपर्स है ना उनको अच्छे से कर लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं वहां से ना वो अप्रोच आपको समझ में आएगी, ठीक है। जो प्रीवियस ईयर्स के दो पेपर्स हैं, एक तो जून 2023 और एक दिसंबर 2023, दोनों पेपर्स को अच्छे से कर लीजिएगा। इन पेपर से कहीं ना कहीं आपकी अप्रोच बन जाएगी, ओके। और अप्रोच करने के बाद, बनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि आप अच्छा ठीक ठाक अटेम्प्ट इस बार के एग्जाम में कर लेंगे, ठीक है। अगर और अगर इस बार के एग्जाम में आपसे ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए तो ये सारी बातें याद रखिएगा, ठीक है। तो लास्ट में फाइनली आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप ओलंपियाड बेस्ड MATHS की तैयारी करना चाहते हैं, हमारे पास ऑनलाइन कोर्स है, इट्स ए रिकॉर्डेड कोर्स, आप ज़रूर इसे अवेल करें। कहीं ना कहीं ओलंपियाड की तैयारी आपकी यहाँ से बहुत अच्छी हो जाएगी, वो अप्रोच समझ में आ जाएगी, वो फॉर्मुलेज आ जाएंगे और कहीं ना कहीं आप उनको अटेम्प्ट अच्छे से कर सकते हैं। प्री रिक्विजिट क्या है, क्या रिक्वायरमेंट है कि आपकी एलिमेंट्री Mathematics अच्छी होनी चाहिए, नहीं अच्छी है तो उसका भी कोर्स है, आप उसके लिए भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। फाइनली जाने से पहले ऑल द बेस्ट कहूँगा सभी बच्चों से। This are the numbers, if you have any doubt please do call us, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। At the rate D O D D N में हमसे ज़रूर जुड़ें आप टेलीग्राम में, क्योंकि सारी information in the form of P D F हम आपको यहीं देते हैं। साथ ही साथ फेसबुक इंस्टाग्राम में आ, हमें फॉलो करना ना भूलें और Defence Officers Academy की ऑफिशियल वेबसाइट आप ज़रूर विजिट करें, वहाँ पर भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट पी डी एफ्स के साथ साथ एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशंस की नॉलेज भी आपको मिलती रहेगी, ठीक है। So that's all for today, bye bye, see you soon. आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हिट द बेल आइकन ताकि you get all the important notifications. Bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।